तो गाइस स्वागत है आपका वापस से एक नई वीडियो में और ये वीडियो होने जा रही है GAJ UTSAV 2023 के लिए। मेरा नाम है Abhishek gupta. बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, अंत तक इस वीडियो को देखते चले जाइएगा और बहुत अच्छे से आप गज उत्सव के बारे में सब समझ जाएंगे। अगर आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आप वैसे नॉलेज के लिए देख रहे हैं तो बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने इनॉग्रेट किया है अभी गज उत्सव 2023 असम के Kaziranga National Park के अंदर। तो कई सारे न्यूज चैनल्स ने इसको कवर किया है, कई सारी चीज़ों में कवर किया गया है कि president Draupadi Murmu inaugurates two day Gaj Utsav 2023 कहाँ पर? Kaziranga National Park असम के अंदर। और साथ साथ श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का जो ट्विटर हैंडल है वहां से ट्वीट भी किया गया है कि इन्होंने इनॉग्रेट किया है गज उत्सव 2023 Kaziranga National Park असम के अंदर। तो ऐसी कुछ तस्वीरें काजीरंगा से आई हैं जहाँ पे देखा जा रहा है कि द्रौपदी मुर्मू हैं और वो हाथियों के साथ उनको खाना भी खिलाया है उन्होंने हाथियों को, और उनके साथ कुछ टाइम भी बिताया है उन्होंने वहां पर। अब बात ये आती है कि प्रोजेक्ट ELEPHANT या ये जो गज उत्सव है ये मनाया क्यों जा रहा है। तो गज उत्सव इसलिए मनाया जा रहा है क्योंकि आज से अगर हम 30 साल पहले देखें तो 1991, 1992 में प्रोजेक्ट ELEPHANT स्टार्ट किया गया था। तो 30 साल हो गए हैं प्रोजेक्ट ELEPHANT को, उसको सेलिब्रेट करने के लिए गज उत्सव की घोषणा की गई थी कि 2023 में गज उत्सव मनाया जाएगा 7 और 8 अप्रैल को भारत के असम राज्य के Kaziranga National Park में। Kaziranga National Park अपने आप में एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है और ये बहुत ज़्यादा फेमस है वन हॉर्न राइनोसरस के लिए, यानी कि एक सींग वाले गैंडे के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है Kaziranga National Park. एक आईएफएस ऑफिसर भी हैं, उन्होंने भी ट्वीट किया है कि भारत में 33 ELEPHANT रिजर्व्स हैं 14 राज्यों में। ELEPHANT रिजर्व्स फॉर्मली नोटिफाई किए जाते हैं अलग-अलग राज्यों की सरकार द्वारा, स्टेट गवर्नमेंट्स द्वारा। और 30 इयर्स हो चुके हैं प्रोजेक्ट ELEPHANT को और गज उत्सव उसके लिए मनाया भी जा रहा है, जो कि अपना में बहुत बड़ी बात है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर हम देखें तो इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि काजीरंगा अपने आप में एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है और होम है सेकेंड लार्जेस्ट पॉपुलेशन का किसके? एशियन एलिफेंट्स के। तो जो एशियन हाथी हैं उनकी सेकेंड लार्जेस्ट पॉपुलेशन जो है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो है Kaziranga National Park वहां पर रहती है। कुछ अगर हम फैक्ट्स देखें, हाथियों के ऊपर कुछ फैक्ट्स देखें तो एलिफेंट जो है अपना आप में कल्चरल आइकन रहे हैं भारत में, हमेशा से कल्चरल आइकन रहे हैं। फ्लैगशिप स्पीशी है लार्जर बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन के लिए, जहां पर भी बहुत बड़ी मात्रा में बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन होता है तो वहां पर ये फ्लैगशिप स्पीशीज हैं, ये दिखाते हैं कि वो जो इकोसिस्टम है वो बहुत अच्छी तरह से प्रिजर्व है। एशिया के ऐसे जो कंट्रीज हैं जहां पर एलिफेंट्स मिलते हैं तो ऐसे 13 एलिफेंट रेंज कंट्रीज में से भारत एक है। वाइल्ड एशियन एलिफेंट पॉपुलेशन की अगर हम बात करें, जहां पर जो वाइल्ड एलिफेंट्स हैं, जंगली हाथी हैं जो मिलते हैं, उसमें से 60% हाथी भारत में मिलते हैं।
भारत में अगर हम हाथियों की देखें तो हाथियां जो हैं शेड्यूल वन में रखा गया है हाथियों को वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी लॉन्च किया था प्रोजेक्ट एलिफेंट 1992 में, जिससे कि एलिफेंट कंजर्वेशन किया जा सके। और हाथियों को नेशनल हेरिटेज एनिमल कहा गया है ड्यूरिंग द ईयर 2010। तो 2010 में नेशनल हेरिटेज एनिमल का दर्जा दिया गया हाथियों को, जिससे कि हाथियों की जो प्रसिद्धि है या इनकी जो आप कह सकते हैं कि इनकी जो वैल्यू है भारत, भारतीय कल्चर के अंदर वो बहुत ज़्यादा है। वाइल्ड लाइफ के रूप में देखें, डाइवर्सिटी के रूप में देखें, एनवायरनमेंट के रूप में देखें या बायोडाइवर्सिटी के रूप में देखें, और बाकी आप कल्चर के रूप में भी देख सकते हैं। साथ साथ प्रोजेक्ट एलिफेंट को लॉन्च किया गया था 1992 में, और ये अपने आप में क्या है, ये अपने आप में एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम एक वो स्कीम होती है जहां पर कुछ राज्य सरकार डोनेट करती है या वो कंट्रीब्यूट करती है, और कुछ जो केंद्र सरकार है वो कंट्रीब्यूट करती है, यानी कि केंद्र सरकार और राज्य सरकारें दोनों मिलकर काम करती हैं, उनको सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम कहा जाता है। इसका एम ये था कि वो प्रोटेक्ट करेगी हाथियों को, उनके घर को, यानी कि उनके हैबिटेट्स को, और हाथी को विचरण करने के लिए, हाथी को ट्रैवल करने के लिए बहुत लंबा लंबा स्पेस चाहिए होता है। वो डेली 50-50 किलोमीटर तक ट्रैवल कर सकते हैं, तो उनके लिए कॉरिडोर भी होने चाहिए, यानी कि इतना बड़ा एरिया होना चाहिए कि जहां पर हाथी ट्रैवल कर सके। तो उनके कॉरिडोर्स को प्रिजर्व करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए, उनके हैबिटेट को प्रोटेक्ट करने के लिए प्रोजेक्ट एलिफेंट चलाया गया था। जो मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट हो रहा था इंसान में और हाथियों के बीच में जो संघर्ष हो रहा था, उसको कम करने के लिए, खत्म करने के लिए उन इश्यूज को, उसके लिए इसको चलाया गया। और जो वेलफेयर है कैप्टिव एलिफेंट्स का, यानी कि वो हाथी जो कैप्टिव है, यानी कि अलग-अलग लोगों के द्वारा उनको पाल रखा है या वो बांधे हुए हैं, तो उनका भी वेलफेयर हो सके, तो उन सब कामों के लिए प्रोजेक्ट एलिफेंट चलाया गया था। अगर एलिफेंट की सोशली ऑर्गेनाइजेशन देखें तो सेक्सुअली डायमॉर्फिक होते हैं। मेल्स जो हैं वो काफी ज्यादा बड़े होते हैं एज कंपैरिजन टू फीमेल्स। इनकी लाइफ हिस्ट्रीज, मेल की और फीमेल्स की जो लाइफ हिस्ट्रीज होती हैं ये भी अलग होती हैं। और जो फीमेल एलिफेंट हैं उनको बहुत बड़ा एक अनडिस्टर्ब्ड एरिया चाहिए होता है जिससे कि वो अपने बच्चों को पाल सके, उनको बड़ा कर सके। अगर कुछ और फैक्ट्स देखें एलिफेंट के ट्रंक के, यानी कि जो उनकी सूंड होती है, अगर उसके कुछ फैक्ट्स देखें तो ये अपने आप में एक अपर लिप और नोज का एक फ्यूजन है, यानी कि वो दोनों चीजें मिल गई हैं और उससे ये ट्रंक बनी है। डेढ़ लाख से ज्यादा मसल्स होती हैं इसमें, इसमें कोई हड्डी नहीं होती, कोई बोन नहीं होती, और एक जानवर यानी कि जो हाथी है वो उसको मल्टीपल पर्पस के लिए, कई सारे कामों के लिए इसका इस्तेमाल करता है। इससे वो एक छोटा सा फूल भी तोड़ सकता है और एक बहुत बड़ा पेड़ जो है उसको भी तोड़ा जा सकता है। हाथियों के अंदर एबिलिटी होती है कि वो बहुत लंबा लंबा डिस्टेंस ट्रेवल कर सकते हैं, नए हैबिटेट्स यानी कि नया प्राकृतिक आवास भी वो बना सकते हैं। कई जो टेम्परेचर थ्रेशोल्ड्स आते हैं, यानी कि टेम्परेचर में जो बहुत ज़्यादा बदलाव आते हैं, कभी बहुत ज़्यादा गर्मी है, बहुत ज़्यादा सर्दी है, उसको भी वो सर्वाइव कर सकते हैं। और उनका एक बहुत बड़ा स्टमक होता है, बहुत बड़ा पेट होता है, जिसमें अगर फूड की क्वालिटी थोड़ी पुअर हो तो वो भी वो डाइजेस्ट कर लेते हैं, उसमें भी उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो यानी कि हाथियों को अगर देखें तो बहुत ज़्यादा उनके पास एक आप कह सकते हैं कि खाने के लिए डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है। ग्रीनी लीफ वेजिटेबल्स खाते हैं, यानी कि ग्रीनी लीफ ही हैं, जो हर्बीवोरस एनिमल माना जाता है हाथी को, ये कार्निवोरस नहीं है, यानी कि जितने भी शाकाहारी चीजें होंगी वही ये सब चीजें खाएँगे। अगर हम देखें Kaziranga National Park कहाँ पे है, तो ये आपको Kaziranga National Park मिलेगा, नॉर्थ ईस्ट राज्य है असम। असम का Kaziranga National Park अपने आप में बहुत बहुत ज्यादा फेमस है। अब ये तो सब अच्छी अच्छी बातें रही जो मेरे तक हमने सुनी, जो तक हमने देखी। अब बात ये आती है कि क्या इस चीज में कोई दिक्कत भी है, तो दिक्कत बिल्कुल है। अगर ELEPHANT RESERVE का एरिया देखें तो आप पाएँगे कि उत्तर प्रदेश के अंदर 16 किलोमीटर स्क्वायर का एरिया मिलता है एक ELEPHANT को। Uttarakhand में मात्र 2 या 3 किलोमीटर स्क्वायर का एरिया मिलता है, छत्तीसगढ़ में 6 मिलता है, झारखंड में 6 मिलता है। तो बहुत कम कम एरिया है जो एक एक हाथी को मिलता है। पूरे देश का अगर एवरेज देखें तो 4.1 किलोमीटर स्क्वायर एक हाथी को एरिया मिलता है, लेकिन एक हाथी एक दिन में 50-50 किलोमीटर तक विचरण कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जब इतना छोटा एरिया एक हाथी को मिल पाएगा तो अपने आप में हाथी जो है वो बाहर की तरफ, शहरों की तरफ बढ़ेंगे, जहाँ से मैन और एनिमल के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट है वो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। अगर हम ELEPHANT की डेथ दे-, देखें जो इलेक्ट्रोक्यूशन की वजह से हो रही है, बिजली करंट लगने की वजह से हो रही है, तो टोटल फिगर 600 है 2009 से 2020 के बीच में अगर हम देखें। MOEFCC का डेटा है ये। Uttarakhand में 22 हाथी मारे जा चुके हैं, यूपी में 9, कर्नाटका में सबसे ज्यादा 116 हाथी मारे जा चुके हैं, उससे ज्यादा उड़ीसा में मारे जा चुके हैं 117। तो उड़ीसा हुआ, कर्नाटका हुआ, अगर आप उड़ीसा से देखेंगे तो हर एक दिन में, दो दिन में, हर तीसरे दिन न्यूज आती रहती है कि उड़ीसा में हाथियों की डेथ हो रही है। किस वजह से? इलेक्ट्रोक्यूशन की वजह से, करंट लगने की वजह से। तो ये बहुत ही एक दुखद चीजें हैं जो वहाँ से हो रही हैं, जो चीजें फिगर्स निकल के आ रही हैं। हालाँकि प्रोजेक्ट ELEPHANT को 30 साल हो रहे हैं, सक्सेसफुली वो चल रहा है, लेकिन जो जिस पर्पस से उसको बनाया गया था प्रोजेक्ट ELEPHANT को कि हाथियों की डेथ नहीं होनी चाहिए इलेक्ट्रोक्यूशन से, नेचुरल डेथ होती है तो अच्छी बात है, नेचुरल डेथ तो नेचुरल है, वो तो होगी ही, वो तो प्रकृति का नियम है, लेकिन जो इंसानों की वजह से डेथ हो रही है हाथियों की, या हाथियों की वजह से इंसानों की डेथ हो रही है, उसको रोकने में कहीं ना कहीं प्रोजेक्ट ELEPHANT अभी इतना सक्सेसफुल नहीं हो पाया है। अगर प्रोजेक्ट ELEPHANT ना होता तो बहुत ज्यादा हालत बेकार होती। अभी प्रोजेक्ट ELEPHANT है तो उससे कुछ स्थिति कंट्रोल्ड है, बेटर है। तो यही कुछ था इस वीडियो में गाइज। मैं चाहूँगा कि आप सभी लोग इस वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो। कैसा लग रहा है आपको वीडियो देख के, आपको कुछ अगर इन्फॉर्मेशन आ रही है, इन्फॉर्मेटिव वीडियो लग रही है, कुछ समझ में आ रहा है, तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप इसमें क्या महसूस कर रहे हैं। चलिए बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you and bye bye.